बिस्मिल्ला रुख्माले रखीम, अस्सलाम अलेकुम प्यारे बच्चों, उमीद है आप लोग खेड़े से होंगे, मैं भी बिल्कुल खेड़े से हूँ, मैं आपकी उर्दु की उस्तानी, आपको आज बढ़ाऊंगी, उर्दु में नया हुर, ठीक है, ये हमारा माँ है दि रूई, रूई, और जब भूग लगती है, तो फिर हम क्या खाते हैं, मामा से कहते हैं, मामा जल्दी से रोटी बना दें, ये है रोटी, ठीक है, मामा से क्या कहते हैं, भूग लग रही है, मामा जल्दी से रोटी बना दें, ये है रोटी, जब पकरित में गाया आती है, त नहीं गूमने जाते हैं तो किस पे बैठी जाते हैं रेल पे रेल पे जाते हैं आजकर बच्चों को रहा है नजला और नजले में हमेशा अपने पास रपना चाहिए रुमाल यह है एक अदर रुमाल ठीक है अच्छा सर्दी में जब मुंफली लेने जाते हैं उसके पास होता है यह मीठी मीठी होती है यह रेवडियां इसको कहते हैं रेवडियां और बच्चियां जब अपने बाल बांगती हैं तो उसमें यूज करती हैं रबर बैंड यह है आपके पास रबर बैंड हर गल के पास ह और जब हम कॉपी में वर्क करते हैं पैंसल से तो टीचर कहती है बहुत साफ सुत्रा काम करना है तो थोड़ी सी रिस्टेक हो जाती है तो फिर हम क्या यूज करते हैं इसको कहते हैं रबर ठीक है पहले बच्चों और हम कहते हैं कभी-कभी सण्हुवे बहार निकला के रैकेट यह होता है रैकेट शिटर के साथ खेलते हैं रैकेट एक थोटी सी आपको कहानी सुनाओंगी राजा और रानी एक राजा और राणी सेर को निकलते हैं बाग की लेकिन वो रास्ता भूल जाते हैं जब रास्ता भूल जाते हैं तो वो निकल जाते हैं जंगल की तरफ जंगल की तरफ निकलते हैं तो राणी डर जाती है राथ भी हो जाती है तो राजा कहता है राणी से डरों नहीं रात में ही हम इंचालला, इफागत से घर पहुंच जाएंगे लेकिन राणी बहुत डर रही होती है एक दम से जंगल से आवा़ाज आती है बहुत ही खौफनाब राणी कहती है, पता नहीं कोई खौफनाब जानवर है पताए बच्चों, वो कई था जानवर था? वो था रीच रीच की आवाज बहुत खतर नाप होती है तो राजा और राणी दोलों ड़र जाते हैं लेकिन रीच की सिर्फ आवाज आती है और राजा और राणी जल्दी जल्दी अनला-कल्म लेके घर पहुंच जाते हैं प्यारे बच्चों राजा और रानी की कहाने सुनी त्रिज की आवाज सुनी और बहुत सारे चीजें आपने एक पढ़ा वो पता है कि से शुरू होता है? वो शुरू होता है हुर्फ रे से हुर्फ रे से इसकी आवाज निकलती है रा पहले हम क्या पढ़ चुके हैं? हम बहुत सारे खांदान पढ़ चुके हैं एक अलिफ का खांदान अलिफ मदा फिर बे का खांदान बे पे ते टे से फिर धाजीर का खांदान जी चे खे खे फिर दाल का खांदान दार डार जार अब हमारे पास है नया खांधान उसका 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 चुरू हो रहा है उसका रे से ठीक है उसकी आगातील लगती है रा तो यह हम्यारी किसे पढ़ी रा से रोटी रासे रेल, रासे रेवरिया, रासे रसी, रासे रीच, रासे रोटी, रासे रुमाल, रासे रैकेट ठीके, प्यारे बच्चों, मज़ा आया पढ़ने में अब आपने बहुत सरी चीज had been तरफ प्यारे बच्चों अब हम आते हैं अपनी लिखाई की तरफ आज हमने पढ़ा है रे अवाज है उसकी रा आज हम उसकी करेंगे लिखाई यह है हुर्फ रे इससे किती सारे चीजें हमने पढ़ी थी रीच रिक्षा रबर्द और रसी तो हमारे पास एक प्यार इसी फो रिक्षा लेकर भागा रे बड़ा ही सीधा साधा तो बढ़ें रीच रिक्षा लेकर भागा रे बड़ा ही सीधा साधा रे यह हमारा नया हांदान रे, रे का खांदान, रे से स्टार्ट हुआ, रे की सा आवाज निकलती है, रा, रा रबडी, रा रिक्षा, रा रीच, रा रसी, रा रोटी, अब हम लिखेंगे, अपनी खुद से राइटिंग, ठीक है, डॉर्टेट लाइन पे आपने रखनी है, पैंसिल और अपनी नीचे वारी लाइन तक रे लेकर जाएंगे, नोक नहीं बनाएएगा बीच में, थोड़ा सा गोल, रे को बीच से हलका सा गोल करेंगे, फिर आगे बढ़ाएंगे, रे, इसको कहते हैं, रे, फिर बनाएंगे, डॉर्टे लाइन पे पैंसिल, और नीचे तक लाएंगे, गोल से, नोक नहीं बनानी रे में, ठीके प्यारे बच्चों, अब हमारे पास है इसलामयात, अब हम चलते हैं इसलामयात की तरफ, इसलामयात में हम सबक पढ़ रहे थे कुराण मजीद, उसका पहला, दूसरा और तीसरा सवाल के जवाब हम याद कर चुके हैं, अब हम करेंगे, इ पहला सवाल आपका मिन चौपता सवाल पुरान मजीद में कुल कितने पारे हैं तो जवाब है तीस तिर आपका सवाल है पुरान मजीद हमें क्या बता है पुरान मजीद हमें क्या बता है जवाब है अल्ला ताला की बाते है अल्ला ताला की बाते है ठीक है प्यारे बच्चों अच्छी तरह इसको याद कीजेगा सबक पुरान जितके सारे सवालात हो गए अब आपने इसको याद करना है ठीक है ओके और नाजरा में आपको याद करना है कलमा शहादत शहादत कलमा कौन सा है दूसरा कलमा शहादत शहादत माने गवाही अश्यद ला इलाह इल्लाहू वहदहू ला शरीक लहू वाश्यद अन्ना मुहम्मदन अब्दहू अरसूलहू ठीक है? आप लोगों ने इसको याद करना है या आपका नाजरा है ओके अल्लाह अपना बहुत ख्याल रखेंगा फिर मिलेंगे इंशाओला